नमस्कार दोस्तों, sainik welfare में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, केंद्रीय कर्मचारियों के लिए सरकार ने 2232 करोड़ रुपए का झटका दिया है भत्तों के रूप में। तो आइए देखते हैं इस वीडियो में वो क्या है। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाना ना भूलें और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। दोस्तों, ये संसदीय समाचार 15 फरवरी 2018 का है, जिसमें वित्त मंत्री अरुण जेटली जी ने एचआरए और टीपीटीएल के संदर्भ में बहुत ही महत्वपूर्ण और केंद्रीय कर्मचारियों को दुखित करने वाली सूचना दी है। दोस्तों, इसमें हिंदी कुछ इस तरह की है जिसको आम समझने में थोड़ी कठिनाई आती है, तो मैं अब आपको सीधे सीधे शब्दों में बताता हूं। जैसा कि आप जानते हैं, सातवां वेतन आयोग 1 जनवरी 2016 से लागू है, लेकिन allowances फर्स्ट जुलाई 2017 से मिलने शुरू हुए हैं। ठीक इसी तरह पहले 1 जनवरी उन्नीस सौ छियानवे को वेतन आयोग लागू हुआ था, लेकिन allowances की घोषणा 31 जुलाई उन्नीस सौ सत्तानवे को की गई थी। इस तरह एचआरए उसके बाद मिलने लगा, जिसके लिए केंद्रीय कर्मचारियों के संगठनों ने सरकार के साथ संघर्ष करके केंद्रीय कर्मचारियों की मांग के पक्ष में जेसीएम एंड कंपलसरी आर्बिट्रेशन द्वारा मध्यस्थता करवाकर सरकार से 1 जनवरी उन्नीस सौ छियानवे से लेकर 31 जुलाई उन्नीस सौ सत्तानवे तक की अवधि के लिए पूर्व संशोधित दरों पर, लेकिन नए वेतनमानों के अनुसार दिए जाने वाले मकान किराया भत्ते के संबंध में 6 अप्रैल 2004 को अपनी स्वीकृति दे दी। लेकिन अब सरकार ने इसको यह कहकर अस्वीकार कर दिया कि 1000 करोड़ रुपए का गैर उत्पादक खर्च होगा और इसका राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ेगा। दोस्तों, आज हम यह कहकर अपने दिग्गजों का हक नहीं देते कि इससे कुछ उत्पादकता नहीं बढ़ेगी, तो आने वाला कल आज के लिए क्या कहेगा, इस पर आप अपने कमेंट जरूर दें। अब देखिए दोस्तों, दूसरा केस है और ये जो केस है ये आपका टीपीटीएल से जुड़ा हुआ है, ठीक उसी तरीके से जैसे ये पहले वाला केस है। दोस्तों, सिर्फ डिफरेंस दोनों में ये है कि इसका पीरियड अलग है और उसका पीरियड अलग है। दोस्तों, इसका लिंक मैं अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। ये हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं में उपलब्ध है, आप इसका अध्ययन कर सकते हैं। आप हमारी official website welfarenews dot in पर भी विजिट करके ये सारी जानकारी हासिल कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद। JAI HIND, JAI BHARAT.